हेलो स्टूडेंट, ये क्लास डीआरटी फ़र्स्ट ईयर के लिए है, जिसमें अपना सब्जेक्ट है रेडियोग्राफी फ़र्स्ट पोजिशनिंग। अपना टॉपिक चल रहा था Skull Radiography, स्कल की पोजिशनिंग व्यू अपने पढ़ रहे थे। तो उसमें अपना टॉपिक चल रहा था स्कल की रेडियोग्राफी में मेस्टोइड सेल, मेस्टोइड सेल्स के अपने व्यू पढ़ रहे थे। मेस्टोइड सेल कहाँ पे होती है? जो अपने ईयर पिन्ना होती है, ईयर के बिल्कुल पीछे के पार्ट में, वहाँ पे क्या है, एयर सेल्स होती है, उसी को अपने क्या बोलते हैं, मेस्टोइड सेल्स। और ये प्रोसेस क्या कहलाती है, मेस्टोइड प्रोसेस। मेस्टोइड प्रोसेस के तीन व्यू थे, पीए ओब्लिक व्यू, जिसको अपने क्या बोलते हैं, स्टेनवर्स व्यू। सेकेंड था अपना लेटरल ओब्लिक व्यू, और थर्ड था लेटरल व्यू 25 डिग्री काउडियल एंगल, जिसको अपने क्या बोलते हैं, सुकलर व्यू। ये इसके क्या स्पेशल नेम्स है, इस नेम से भी व्यू आता है। सबसे पहले था अपना पीए ओब्लिक व्यू, जो कि अपन ने क्या पिछली क्लास में पढ़ लिया था। पीए ओब्लिक व्यू किस लिए होता है? कोई भी पैथोलॉजीज कंडीशन हो गई मेस्टोइड सेल्स में, उसको देखने के लिए, जिसमें पेशेंट की पोजीशन क्या रहती है, पेशेंट टेबल पे प्रोन ले, लेटेगा पीए पोजीशन में, और पेशेंट का मिडल सजाइटल प्लेन परपेंडिकुलर रहता है। फिर अपने पेशेंट के हेड को क्या है, 39 डिग्री रोटेट करते हैं, जिस साइड की अपने को मेस्टोइड सेल्स देखनी होती है। और पेशेंट को हेड को क्या, अगर पेशेंट इरेक्ट पोजीशन में या सुपाइन पोजीशन में हेड को हिला रहा है तो अपने क्या करते हैं, हेड क्लैंप का यूज करते हैं हेड को एक जगह स्थिर करने के लिए। फिर उसके बाद आती थी अपनी सेंटरिंग। सेंटरिंग कहाँ होती है? पीए ओब्लिक व्यू में। Central ray at mid point of a line between E A M of side nearest to the filum and occipital protuberance at an angle 12 degree towards the head. E A M क्या होता है? External auditory meatus. Centering होती है इसकी वह लाइन, कौन सी लाइन? जो एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटस और ऑक्सीपिटल प्रोटोब्रेंस के बीच में, उस लाइन के मिड पॉइंट में सेंटरिंग करेंगे और 12 डिग्री का एंगल देंगे अपने हेड की तरफ। ये सेंटरिंग होती है अपने पीए ओब्लिक व्यू की। देखो इसमें नाम से पता चल रहा है पेशेंट की पोजीशन कैसे रहेगी, पीए होगी और फिर ओब्लिक हो जानी है। हेड को अपन ने क्या किया है, 39 डिग्री रोटेट किया है।
इसके रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस की बात करें तो इसमें क्या अपने को मेस्टोइड सेल्स देखने के लिए व्यू करते हैं तो मेस्टोइड सेल क्लियरली सीन हो जाती है। फिर आता है अपना lateral oblique view 30 degree caudal angle, यानी फुट की तरफ एंगल। इसमें पेशेंट की पोजीशन क्या रहती है, व्यू देखो कौन सा है, लेटरल ओब्लिक। पहले पेशेंट को लेटरल पोजीशन में लेके आएंगे, उसके बाद क्या पेशेंट को ओब्लिक पोजीशन में लेंगे। तो patient prone on the x-ray table in true PA position. पहले सबसे पहले पेशेंट क्या होता है, टेबल पे प्रोन पोजीशन में लेटा हुआ होता है। फिर उसके बाद हेड को क्या है, पेशेंट रोटेट करता है। जो साइड अपनी अफेक्टेड है वही साइड के सेट के टच में रहती है, तो उस साइड में पेशेंट क्या हेड को रोटेट करेगा और फिल्म के पूरा टच कर लेगा, यानी पेशेंट का हेड क्या लेटरल पोजीशन में आ गया। अब पेशेंट मिडल सैजिटल प्लेन क्या होगा, पेशेंट का मिडल सैजिटल प्लेन टेबल के पैरेलल रहेगा और उसके बाद में पेशेंट की इंट्रा ऑर्बिटल लाइन क्या रहेगी, टेबल से परपेंडिकुलर रहती है। उसके बाद देखो अपनी लेटरल पोजीशन बन गई। अब अपने को क्या करना है, लेटरल ओब्लिक। तो उसके बाद में क्या था, हेड को अपने हल्का सा रोटेट करते हैं डाउनवर्ड्स या फॉरवर्ड्स, आगे की तरफ या नीचे की तरफ, जिससे अपने क्या है चिन और चिक दोनों फिल्म के कांटेक्ट में आ जाते हैं। वहां तक अपने क्या हेड को रोटेट करेंगे। तो कौन सी पोजीशन होगी, ओब्लिक पोजीशन। और स्कल के सभी व्यू में सेंटरिंग कहाँ रहती है अपनी, सॉरी कैसेट की पोजीशन कहाँ रहती है, वर्टेक्स से एक इंच ऊपर। अब बात करते हैं अपने लेटरल ऑब्लिक व्यू के रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस की। तो रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस में अपने क्या दिखाई देता है, the mastoid cell of the side near to the film are clearly seen. जो अपने मेस्टोइड से, सेल है जो फिल्म के पास में, वो अपने को क्या है, क्लियरली सीन होती है। View 25 डिग्री काउडियल एंगल, जिसको अपने क्या बोलते हैं, सुकलर्स व्यू। ये नाम सारे याद रखना है, जिसको क्या बोलेंगे, lateral view 25 degree caudal angle है, किसके, मेस्टोइड सेल के लिए। तो कौन सा होगा, सुकलर्स व्यू। अगर सुकलर व्यू के नाम से अपने को पूछ ले तो अपने बताएं lateral view 25 degree caudal angle mastoid cells के लिए। ठीक है, अब इसके अपने बात करते हैं इंडिकेशंस की। इंडिकेशंस क्या रहेगा, to demonstrate pathology condition. Mastoid cells की कोई भी पैथोलॉजी कंडीशन है उसको डेमोस्ट्रेट करने के लिए। कैसेट साइज, कैसेट साइज अपना क्या रहता है, आठ दस और दस बारह।
अब अपने बात करते हैं पोजीशन ऑफ पेशेंट की। पेशेंट की पोजीशन क्या होनी चाहिए? तो अपने देखो व्यू कौन सा है, लेटरल व्यू। तो लेटरल व्यू में पेशेंट की पोजीशन कैसे होती है? सबसे पहले अपने क्या करते हैं, पेशेंट को प्रोन लेटाते हैं, फिर उसके हेड को क्या है एक साइड रोटेट कर देते हैं, फिर जो मिडल सैजिटल प्लेन और इंट्रा ऑर्बिटल लाइन है उसको कैलकुलेशन कर लेते हैं। ये क्या होती है, पेशेंट की लेटरल पोजीशन होती है। आगे इसको कंटिन्यू करते हैं। Patient prone on the table, patient के टेबल पे प्रोन लेटेगा। Head is rotate to either side so affected side contact with the cassette. अपने हेड को क्या है लेफ्ट या राइट साइड में रोटेट करते हैं, जो साइड अपनी अफेक्टेड है वो कैसेट के टच में रहनी चाहिए। Patient middle sagittal plane is parallel to the table. Patient का जो मिडल सैजिटल प्लेन है वो क्या है, टेबल के पैरेलल रहता है। Intra orbital line is perpendicular to the table. जो पेशेंट की इंट्रा ऑर्बिटल लाइन होती है वो क्या है, टेबल के परपेंडिकुलर रहती है। इंट्रा ऑर्बिटल लाइन कौन सी होती है, जो दो ऑर्बिट्स को आपस में मिलाती है। और इंट्रा ऑर्बिटल लाइन का दूसरा नाम क्या होता है, अपने इसको किस नाम से बुलाते हैं दूसरा, इंट्रा प्यूपिलरी लाइन। यानी ऑर्बिट्स के अंदर क्या अपने प्यूपिल्स होते हैं, तो दोनों प्यूपिल्स को मिलाने वाली line intra pupillary line. Patient orbitomeatal line is parallel to the table. Patient की ऑर्बिटोमीटल लाइन क्या है, टेबल के पैरेलल रहती है। ऑर्बिटोमीटल लाइन कौन सी होती है, ऑर्बिट से एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटस को मिलाने वाली लाइन, ऑर्बिटोमीटल लाइन। नेक्स्ट अपने बात करते हैं पोजीशन ऑफ कैसेट की। कैसेट की पोजीशन क्या रहेगी, तो cassette upper border should be 1 inch above to the vertex of skull. Cassette की अपर बॉर्डर कहाँ पे रहती है, स्कल के वर्टेक्स पार्ट से 1 इंच ऊपर। वर्टेक्स पार्ट कौन सा होता है, जो स्कल का टॉप पार्ट होता है। इसके बाद अपने बात करेंगे सेंटरिंग की। तो central ray over the 2 inch above external auditory meatus at an angle 25 to 30 degree towards the feet. अपन ने स्टार्टिंग में क्या लिखा है, 25 डिग्री, 25 से 30 डिग्री सुकुलर व्यू में अपने एंगल देते हैं। तो central ray over the, central ray कहाँ से निकलती है, 2 inch above external auditory meatus. जो अपना एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटस होता है उससे 2 इंच ऊपर से अपनी सेंट्रल रे जाती है, जिसमें अपने ट्यूब में एंगल कितना देंगे? 25 से 30 degree angle towards the feet, feet की तरफ एंगल देंगे। तो फिट की तरफ एंगल देते हैं उसको अपने क्या बोलते हैं? काउडियल एंगल। तो सेंटरिंग कहाँ रहेगी अपनी? एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटर से 2 इंच ऊपर, और जिसमें एंगल रहेगा 25 से 30 डिग्री एंगल फिट की तरफ। ये देखो एक डायग्राम में अपने को दिखा रखा है, ये क्या अपनी रेडियोलॉजिकल सॉरी रेडियोग्राफिक प्लेट है, यानी अपनी कैसेट है। इस पे पेशेंट क्या लेटरल पोजीशन में लेटा हुआ था, ये इसका लेटरल साइड का फेस है, जिसमें ये साइड पेशेंट की क्या अफेक्टेड थी, जो क्या कैसेट के टच में है। अब ये क्या अपना एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटस यहाँ आता है, तो इससे 2 इंच ऊपर यहाँ पे अपन ने सेंटरिंग की और ट्यूब को क्या है 30 डिग्री एंगल दिया फिट की तरफ। पहले अपने क्या ऐसे सेंटरिंग करते थे, ठीक है, लेटरल व्यू में 2 इंच अबोव। अब अपने क्या 30 डिग्री एंगल देना है और सेंटरिंग भी कहाँ करनी है, एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटर से 2 इंच ऊपर। तो एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटर से 2 इंच ऊपर यहाँ सेंटरिंग हो गई और ट्यूब को 30 डिग्री एंगल दे दिया, जिसमें अपने क्या है जो नीचे की मेस्टॉइड सेल्स है वो क्लियरली सीन हो जाएगी। नेक्स्ट अपने बात करते हैं रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस की। इसका रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस क्या रहेगा? The mastoid cells of the side near to the film are clearly seen. जो मेस्टॉइड सेल्स है कैसेट के बिल्कुल पास में आ रही है, वो अपने को क्या क्लियरली सीन होती है। ये मैंने आपको डायग्राम में बताया है। जो मेस्टॉइड सेल्स कैसेट के बिल्कुल पास वाले पार्ट में, यानी इस पार्ट की जो मेस्टॉइड सेल्स है वो अपने को क्या क्लियरली सीन होती है, और दूसरी है वो क्या हल्की हल्की सुपर इम्पोज दिखाई देगी। तो अपने को इस पार्ट का लेना तो ये पार्ट कैसेट के टच में रहेगा और एक्सपोज करेंगे। अगर इस पार्ट का लेना हो तो अपने दूसरी फिल्म पे ये पार्ट कैसेट के टच में रखते हुए एक्सरे ले सकते हैं। उसके बाद अपने बात करते हैं एक्सपोजर की। एक्सपोजर क्या रहता है, डिस्टेंस इसकी रहेगी 90 टू 100 सेंटीमीटर, केवी कितना रहेगा अपना 80, एम एस 60 और ग्रिड का यूज अपने करेंगे।
ये देखो, आपको एक फ़िल्म दिखा रखी है कि अपने को मेस्टॉइड सेल्स की कैसे दिखाई देती है। एयर हमेशा क्या है? ब्लैक ब्लैक दिखाई देगी। तो ये एम ए सी क्या दिखा रखा है? Mastoid of mastoid air cells. जो मेस्टॉइड एयर सेल्स है वो क्या देखो ब्लैक ब्लैक दिखाई दे रही है ना अपने को, ये क्या मेस्टॉइड एयर सेल्स है। और E A M external auditory meatus अपना यहाँ पे आता है। और ये क्या है? टेम्पोमैंडिबुलर जॉइंट, जो अपना टेम्पोरल बोन और मैंडिबल बोन जहाँ जुड़ रही है वो अपने को दिखाई दे रहा है। तो इसमें पेशेंट का फेस किस साइड रहेगा? इस साइड में। पेशेंट का फेस इस साइड में है, पेशेंट की ऑक्सीपिटल बोन इस साइड में है। तो फेस इस साइड में तो क्या है? एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटस के बिल्कुल पीछे की साइड में अपना क्या होता है? मेस्टॉइड सेल्स होती है। और उसके जस्ट आगे क्या होता है? टीएम जॉइंट। अब देखो एक नोट लगा के अपने को बात बता रखी है। In lateral view ear pinna of the ear nearer the film should be folded forwards to avoid superimposed on mastoid cells. अपने लेटरल व्यू में क्या करते हैं, जो अपने ईयर पिन्ना होती है, कौन सी ईयर पिन्ना? जो फिल्म के पास में है, फिल्म के टच में है, उस ईयर पिन्ना को अपने क्या है, फोल्ड कर देते हैं, ताकि क्या वो मेस्टॉइड सेल्स पे सुपरइम्पोज ना हो, क्योंकि अपने मेस्टॉइड सेल्स है वो कहाँ होती है, बिल्कुल ईयर पिन्ना के पीछे। ये देखो इस डायग्राम में दिखा रखा है, ये अपने क्या है, ईयर पिन्ना है, इसके जस्ट पीछे क्या है, मेस्टॉइड सेल्स, और ये क्या है, एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटस, और ये टेम्पोमैंडिबुलर जॉइंट। तो उसमें अपने को कितना पार्ट दिखाई दे रहा था, ये वाला पार्ट दिखाई दे रहा था इतना। Mastoid cells, external auditory meatus और टीएम जॉइंट, ये तीनों अपने क्लियरली सीन हो रहे थे। तो उसमें पेशेंट का फेस जैसे इस डायग्राम में आपको दिखाएगा वैसे ही है, जिसमें क्या बीच में अपने को एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटस दिखाई दे रहा है, पीछे मेस्टॉइड सेल्स और आगे टीएम जॉइंट क्लियरली सीन हो रहा है। तो अपने इसमें क्या बताया गया है, जो अपनी फिल्म कैसेट के पास में है, सॉरी ईयर पिन्ना कैसेट के पास में है, उस ईयर पिन्ना को फोल्ड कर देते हैं ऊपर की तरफ या आगे की तरफ। क्यों करते हैं? क्योंकि इसके बिल्कुल पीछे क्या अपनी मेस्टॉइड सेल्स है, वो सुपरइम्पोज ना हो। उस सुपरइम्पोज को अवॉइड करने के लिए अपने क्या करते हैं, mastoid cells sorry ear pinna को फोल्ड, फोल्डेड करते हैं।
देखो ये हो गया अपना लेटरल व्यू यानी सुकलर व्यू। इसमें पेशेंट की पोजीशन क्या थी कि पेशेंट को सबसे पहले प्रोन लेटाया, फिर उसके हेड को क्या है एक साइड रोटेट किया, जो साइड अपनी अफेक्टेड है वो कैसेट के टच में रहेगी। उसके बाद जो अपने ईयर पिन है उसको अपन क्या है फोल्ड कर देंगे ताकि जो ईयर पिन्ना के जस्ट पीछे मेस्टोइड सेल्स होती है वो सुपरइम्पोज ना हो। अब अपने पेशेंट का मिडल सैजिटल प्लेन टेबल से क्या रहता है, पैरेलल रहता है। इंट्रा ऑर्बिटल लाइन टेबल के परपेंडिकुलर रहेगी, ऑर्बिटोमीटस लाइन टेबल के पैरेलल रहेगी। ये सारे अपने करते हैं। उसके बाद सेंटरिंग कहाँ करते हैं, एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटर से दो इंच ऊपर। यह देखो इस डायग्राम में दिखा रखा है जो अपना एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटर्स है ये वाला, इससे दो इंच ऊपर अपने सेंटरिंग करेंगे और ट्यूब में 25 से 30 डिग्री का एंगल फिट की तरफ देंगे, जिसको अपने क्या बोलते हैं, काउडियल एंगल। रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस में अपने को क्या दिखाई देता है, मेस्टोइड सेल क्लियरली सीन होती है। ये देखो इसमें जो मेस्टोइड एयर सेल्स है वो क्लियरली सीन हो रही है। ये एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटर्स है और ये टीएम जॉइंट है। ये देखो हल्का हल्का अपने को दिखाई दे रहा है। तो ऊपर क्या है टेम्पोरल बोन और यहाँ क्या है मैंडिबल बोन जुड़ रही है, तो ये टीएम जॉइंट बनता है। तो ये इमेज अपने को क्या है एक्सरे होने के बाद में क्लियरली दिखाई देती है। इस पार्ट्स को देखने के लिए अपने क्या ईयर को फोल्ड कर देते हैं ताकि ये पार्ट अपने को क्लियरली सीन हो जाए। ये क्लास अपनी कंप्लीट होती है। Thank you.